कोरोना को लेकर जहां पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ है वही गुजरात के अम्रेली में एक जोड़ी ने जनता कर्प्यू के दिन मास्क पहन कर प्री वेडिंग फोटो शूट करवाया यह प्री वेडिंग शूट गुजरात में हर किसी के लिए चर्चा का विशय भी बना हुआ है दरसल यह प्री वेडिंग शूट उस समय किया गया जब पूरा शहर और सारे बाजार जनता कर्फ्यू के चलते बंद थे इस दौरान एक भी इंसान सड़क पर नजर नहीं आया सिवाए इस कपल के यह फोटो शूट का आइडिया भाविन राम पराका है मंगल मुरत श्टूडियो ने एक कॉंसेप्ट सोचा है हम अपने देशवासियों को एक भविश्य की जलत दिखा है तो उसी सिलसले में हमने एक प्री वेडिंग हमारे की थी अमरेली सहर में राज कमल जोग पे टावर के पास सुबह हर कोई इस जोडी की बाते कर रहा है यह फोटोशूट खुजराद के अमरेली शहर का है कोरोना के कहर के बीच दुनिया की यह पहली जोडी है जिसने इस तरह जनता करफ्यू के बीच अपना फोटोशूट करवाया इन दोनों ने पूरे फोटो शूट के दौरान मास्क पहन कर रखा है शूट कराने वाले यूवान भाविन रामपरा का एक ही उद्देश है कि यह प्रिवेडिंग फोटो शूट का मकसद लोगों को कोरोना के प्रती जागरूप करना है कोरोना वाइरस कितनी गंफीर बिमारी है और लोगों के अंदर इसे लेकर जागरूपता पैदा करने के लिए यह फोटो शूट करवाया है फिलहाल ये जोड़ी चर्चा का विशय बनी हुई है जिसने इस तरीके से जनता कर्फ्यू के बीट अपना पोटो शूट करवाया है ब्यूर रिपोर्ट गुजराथ तक आपको बता दे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वाइरस को फैलने से रोकने के लिए जनता कर्फ्यू के एलान किया था ये कर्फ्यू 22 मार्च रविवार को लगाया था इस दिन शाम पांच बजे कोरोना कमांडोस के प्रती आभार जताने के लिए लोगों से थाली और ताली मार कर धन्यवाद देने को कहा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वाइरस से अब तक देश में 9-10 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं 500 से ज़्यादा केस सामने आ चुके हैं ये बहुत तेजी से दुनिया भर में फैल रहा है ब्यूरो रिपोर्ट गुजरात तक गुजरात तक भी आपसे अपील कर रहा है कि अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा गुजरात की बाकि सारी खबरे देखने के लिए आप देखते रहिए गुजरात तक हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बिना ब्रेक वीडियो देखने के लिए आप अमारे तक आपको भी डाउनलोड कर सकते हैं नमस्कार